तो चालिए रुकात एक और बड़ी खबर की तरफ आपको बता दे कि आज अठारा प्लस वालों को आज केंडों पर लगेगा ठीका राजधानी के 49 वाक्सिन सेंटरों पर होगा ठीका करना आज तो ये बड़ी खबर आपको बता है राजधानी में कोरोना वाक्सिनेशन सेंटर की संख्या में बड़ोत्रू ही कर दी गई है और इसके तहट बुद्वार को 18 से अधिक उम्रवालों को 49 सेंटरों पर और 45 से अधिक उम्रवालों को 52 सेंटर पर वाक्सिन लगाई जाई इस उम्वार को ही वाक्सिनेशन की तुल्ना में 18 प्लस वालों के लिए 27 सेंटर बढ़ाए गए थे जबकि 45 से अधिक उम्रवालों के लिए 5 सेंटर का इजाफ़ा किया गया है खास बात ये है कि जिन सेंटर पर 45 से अधिक उम्रवालों को पहला और दूसरा दोनों डोज लगाने की ववस्ता है वहां कई सेंटर बे केपैसिटी 500 तक रखी गई है जिल्ला प्रसाशन के अधिकारियों के मताबिक अब रोजाना की शम्ता बढ़ा कर 15 हजार इससे अधिक की जाएगी तो इसी पे और जानकारी के लिए हमारे साथ सम्वाद आता अनन्या चतुरवेदी हमारे साथ जुड़ गई है अनन्या जस्तरीके से वाक्सिनेशन की अगर हम बात करें टीन प्लस वाक्सिनेशन तो यहां पे सिती को देखके हुए केंडरों पर जो ठीके लग रहे थे उनका जो सेंटर्स है वो यहां पे बढ़ाए गए है अनन्या आपको मेरी आवास मिल पा रही है तो अनन्या से हमारा संपरक नहीं हो पा रहा है दुबारा हम कोशिश कर रहा है तो यहां आपको बड़ी खबर बता रहते हैं टारा प्लस वालों को जो आज केंडरों पर ठीका लगना है वो राजधानी के उन्चास वैक्सीन सेंटर उपर अब ठीका करन होगा अनन्या एक बार फिर हमारे साथ जो गई है अनन्या जिस तरीके से देखा जाए मौझूद अस्तती को देखे अगर वैक्सिनेशन की बात करें तो अठारा प्लस की जो केंडर यहां पर निधारत किये गए थे उन्में यहां इजाफा किया गया है इसके पहले भी अठारा प्लस के अधिक अधिक उमरवालों को बावन संटर्स पर राक्तिन अब लगाई जाएगी लिए अधारा प्लस वालों को इलिए अब 17 संटर्स जो बढ़ाए गया है जिन संटर्स पर राक्तिमेशन होना है वहां पर प्लस के अधिक उमरवालों को पहला और दूसरा डूर्स जोरों की अधिक यहां कई संटर्स जो हैं जहां पर 500 लोगों को एगल वैक्टिशन किया जा सकता है इसके साहन से गर आप देखे जाए तो दिला प्रशासन के अधिकार यह सुमताबिक का फिरुजाना की शंटा जो है इसे बढ़ातर पंद्रह हजार रहने कि इस से अधिक भी कि जाएगी याने ही साफ बाते की वैसलेशन की प्रक्रिया जो है उसमें किसके लिए तेजी आ स प्रक्रिया जो है उनकी शंटा में सौ से लेके 500 तक रखी गई है अधारा के पतालर सक कि जिन लोग को प्रक्रिया जाए गया है उनके पास मैसेज आ चुका है और अपनी लोग के लिए लोग के लिए लोग के लिए ने कब टीका लगवाना है तो इन सबी चीजों के पर र पर कर सकते हैं पर आरों के सुपर कर सकते हैं उनके पास एक मेस्ज आए को उने बताया जाए कि आप कहां पर जो है आप जो है वागवा सकते हैं सादी यहां पर जो है जो है जो है पूदरा से हो चुकी है ऐसे में आपर लमी लमी कातारों में लग्सर लोग करवा रहे हैं बुकिन करवाने के बावजी तो है वैक्टिशिन कर रवाने के नहीं पहुँच रहे हैं उनके अलावा जिनकी हो चुक है निके उनको बागाया जारहा है यह यह नहीं कि बैसी जारी है यहां पर लगातार वाक्युन जारी जारी है 18 प्रुष में जुक्ते ही लोग है 11 सालत करवाने के बात जो टीका लगाया जा रहा था तो चारह में लिकेंदर पर टीकी के लिए पहुंचे एक आदमी के घर लोटना पड़ा था उसको कि वहां पर लंबी राइन लगए उसके एसे में उनने वापस पूंचिया गया और जिशा गया कि अननिया यह मैं आप से जाना अनिया जाना गया कि इस तरीके से अबादी हमारे डेश इलादा है तारेट अगर जो है उसके पहले पांशना करफ आदिया गया है एक सिर्फ यह एक जिन में राजभानी में ताइस के अच्टरो पर यह वावन केंदर पर आज रही है और वावन केंदर पर वैस्न लगां अनन्या क्या आगे और सिथी अगर बढ़ती है जिस तरीके से सोशल डिस्टेंसी का पालन करते हुए हमें ये वैक्सिनेशन अभ्यान भी सफल बनाना है तो क्या आगे और सेंटर्स यहां पर बढ़ाये जाएंगे अगर वैक्सिनेशन के लिए जादा लोग पहुंचते हैं तो आगे इस वक्त वैक्सिनेशन जो है बहुत जरूरी है और लोगों को जादरूप भी लगाता रहे हैं आपर गरतार करते हैं अननिया यहां पर कैम्प लगाने की बात भी सामने आ रही है कि अब बहुत जल्दी यहां पर ठीका कैम्प भी लगाये जाएंगे यहां पर कैम्प लगाने की बात भी जाएंगे यहां पर कैम्प लगाने की बात भी जाएंगे रही है तो ताब बात है कि बाक्राइशन पर गवर्मिंट का फोकुस तो है इसांति यहां पर भी फोकुस बिल्कुल अचाले बहुत शुक्री आनने आमें पूरी जानकारी के लिए यहां पर तो आपको बता दे 18 प्लस वालों को आज केंडरों पर ठीका लगाया जाएगा 49 केंडरों पर सेंटर्स बनाये गए हैं जो ठीका करन होगा और जल्दी ठीका कैंप भी यहां पर लगाये जाएगे 50 क tenía है जाएगे जाएगे झाली की आतकि min आन्कारी केंअ पर लगाये जाएगे जाएगे झालों केंगे